हेलो दोस्तों, मैं ANKIT KUMAR। मैं इस वीडियो में स्टेथोस्कोप के parts के बारे में बताने वाला हूं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक और कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों, चलते हैं वीडियो की ओर।
हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको स्टेथोस्कोप के parts और उसके यूज के बारे में बताने वाले हैं। Ear tube. Ear tube metal का बना हुआ एक parts होता है जो डायफ्राम से निकलने वाले वॉइस को हमारे ईयर तक पहुंचने में हेल्प करता है। Ear piece. Ear piece tube का बना हुआ, रबड़ का बना हुआ होता है और यह हमारे ईयर में फिक्स होता है और इसे हम अपने ईयर में लगाकर डायफ्राम से निकलने वाले वॉइस को सुनते हैं। बिनाल स्प्रिंग। बिनाल स्प्रिंग बिनाल स्प्रिंग लचीला होता है और यह हेडसेट को हमारे हेड में सेट होने में मदद करता है। बिनाल स्प्रिंग के द्वारा हेडसेट हमारे ईयर में अच्छा से और हेड में अच्छा से सेट होता है। ईयर ट्यूब, ईयर पीस और बिनाल स्प्रिंग, इन तीनों को मिलाकर हेडसेट बनता है, जिसे हेडसेट कहा जाता है।
ट्यूबिंग, यह ट्यूब यानी रबड़ से बना हुआ होता है और यह चेस्ट पीस से कनेक्ट रहता है और डायफ्राम से निकलने वाले वॉइस को हमारे ईयर तक पहुंचने में हेल्प करता है। स्टीम बेल और डायफ्राम से हम किसी व्यक्ति का हार्ट बीट को सुनते हैं। Thank you दोस्तों।